Hi everyone, welcome to our channel The Agni's and you are watching the video series on the value of x. The value of x में हमारा algebraic expression chapter चल रहा है जिसमें हम सीख रहे हैं मोनोमियल्स को किस तरह से मल्टीप्लाई किया जाता है। आज की क्लास में मैं आपको सिखाने वाला हूं कि किस तरह से क्वेश्चन में अगर x और y की वैल्यूज दी होती है तो उसको कैसे पुट करके आंसर निकाला जाता है। तो चलिए students, without wasting any time शुरू करते हैं अपना part and please don't forget to like, share and subscribe this channel with your friends. Let's get started. तो चलिए स्टूडेंट्स सीखते हैं कि वेरिफिकेशन के क्वेश्चन किस तरह से किए जाते हैं जब मोनोमियल को मल्टीप्लाई करना हो। क्वेश्चन देख सकते हैं, लिखा है एक्सप्रेस प्रोडक्ट ऑफ मोनोमियल्स। तो इसमें प्रोडक्ट वर्ड आ रहा है तो इसका मतलब है कि आपको मल्टीप्लाई करना है। प्रोडक्ट का मतलब होता है मल्टीप्लाई, तो यहां पे आपको मल्टीप्लाई करना है मोनोमियल्स को और उसके बाद verify the results when x is equal to one. उसके बाद आपको x equal to one value put करनी है और आंसर निकालना है। अब इसमें एक क्वेश्चन आपको करके दिखाता हूं तो आपको बेहतर समझ आएगा। सबसे पहले जो क्वेश्चन दिया हुआ है आप देख सकते हैं, यहां पे तीन मोनोमियल हैं जिनको मल्टीप्लाई किया जा रहा है और मोनोमियल्स को किस तरह से मल्टीप्लाई करते हैं ये हमने लास्ट क्लास में डिस्कस कर लिया था। तो बिल्कुल उसी तरह है, सबसे पहले तो इसको मल्टीप्लाई करते हैं। सबसे पहले आपको वैल्यू पुट नहीं करनी है, आप पहले मल्टीप्लाई कीजिए, उसके बाद जब आंसर आएगा तो उसमें वैल्यू पुट करनी है आपको। अब यहां देख सकते हैं कि तीन मोनोमियल हैं और यहां पर तीन नंबर लिखे हुए हैं। तो मैंने आपको बताया था नंबर्स को आप अलग से लिख लें और एक नंबर यहां पे माइनस का भी है, आप देख सकते हैं माइनस फाइव। उसके अलावा जो पीछे वेरिएबल लगा होता है उसको एक साथ सॉल्व करके लिख लें। अब यहां पे देखिए x की पावर वन है, x की पावर वन है, x की पावर वन है, तो टोटल तीनों को प्लस करते हैं तो क्या हो जाता है x की पावर थ्री। सो मेरा आंसर जो आएगा थ्री फोर ट्वेल्व एंड ट्वेल्व और फाइव सिक्सटी होता है, सिक्सटी। अच्छा, इसके सामने माइनस का साइन लगाऊं या नहीं लगाऊं? देखिए मैंने आपको बताया था कि जब भी तीन नंबर में से कोई एक माइनस का होता है तो आपको माइनस का साइन लगाना है। अगर यहां पे दो माइनस के साइन होते तो वो माइनस से माइनस कट जाता, तो दो सेम अगर साइन होते तो वो कट के प्लस आ जाता यहाँ पे। लेकिन यहां पर आप देख सकते हैं इन दोनों का तो प्लस हो गया क्योंकि ये दोनों तो वैसे ही प्लस में है, और उसके बाद यहां पर माइनस से जब मल्टीप्लाई होगा तो यहां पे माइनस आना जरूरी है। और यहां पे आ गया एक्स क्यूब, एक्स की पावर क्यूब।
अब देखिए यहां तक तो हमने पिछली क्लास में भी किया था कि ये आंसर कैसे निकालते हैं। अब आपको क्या करना है, x की वैल्यू वन पुट करनी है। देखिए जब भी ये वेरिफिकेशन का क्वेश्चन आता है ना, वेरिफिकेशन मतलब होता है चेक करो, चेक करना वेरीफाई करना एक ही चीज होती है। तो इसमें आपको वैल्यू जरूर पुट करनी होती है, वैल्यू पुट करके दिखाना है। और वैल्यू पुट करने का तरीका स्टूडेंट्स देखिए क्या होता है। अब इसमें मैं x की वैल्यू वन पुट करूंगा क्योंकि क्वेश्चन में दिया हुआ है, ये x की वैल्यू वन क्वेश्चन में दी है। तो वैल्यू पुट करने के लिए मैं नंबर्स को तो सेम लिखूंगा माइनस सिक्सटी, और कभी भी कोई वैल्यू पुट करें स्टूडेंट्स तो याद रखें कि आप ब्रैकेट में पुट करें। x की जगह अब ये जो वन लगाएंगे तो ब्रैकेट में लगाइएगा, इस तरह से लिखिएगा। हमेशा ब्रैकेट लगाना जरूरी है। ये मैं आगे चल के बताऊंगा कि क्यों जरूरी है। फिलहाल आप बस ये समझिए कि जब भी आप x की जगह कोई भी वैल्यू क्वेश्चन में दी होती है वो पुट करते हैं तो ब्रैकेट में करनी है हमेशा, ठीक है। अब आपका अगला स्टेप होना चाहिए कि मुझे पावर हटानी है, ये पावर हटानी है तो वन की पावर अगर थ्री होती है तो इसका मतलब क्या होता है, one multiply by one multiply by one, तो आंसर तो वन ही आएगा ना। देखिए ये भी आपको बता देता हूं, वन की पावर अगर टू होती है तो होता है वन मल्टीप्लाई बाय वन, और वन की पावर थ्री होती है तो इसका मतलब क्या होता है, one multiply by one multiply by one, तो वो भी वन आता है। तो अगर शॉर्ट में देखें तो वन की कोई भी पावर हो तो आपका आंसर वन ही आएगा। तो मैं यहां पे क्या कर रहा हूं, इस तरह से यहां पे वन लिख दिया क्योंकि थ्री किसी काम का नहीं है, वन को कितनी बार भी मल्टीप्लाई करोगे आपका आंसर वन ही आएगा। क्लियर है? अब बचा माइनस सिक्सटी और वन। देखिए दोबारा से दो नंबर आ गए मल्टीप्लाई वाले, तो अब मैं आखिरी में क्या करूंगा, देखो दोनों के पास अलग अलग साइन है, ये वाला माइनस में है, ये वाला प्लस में है, तो मेरा आंसर हमेशा माइनस में आएगा और मल्टीप्लाई कर दो सिक्सटी। क्लियर है? बड़ा सिंपल तरीके से आपको ये करना है। यहां तक तो हमने पिछली क्लास में ही कर लिया था, बस एक स्टेप और है कि आपको वैल्यू पुट करनी है और वैल्यू पुट करने का तरीका मैंने बता दिया। क्वेश्चन नंबर सेकंड करते हैं। क्वेश्चन नंबर फर्स्ट हमारा इस तरह से हुआ है यहां पर। क्वेश्चन नंबर सेकंड में भी आप क्या करेंगे, सारे नंबर्स को एक साथ लिख लीजिए। Four multiply by minus three multiply by four by five. अब यहां एक फ्रैक्शन वाला नंबर भी दे दिया है, फ्रैक्शन वाला, कोई बात नहीं, हमको करना आता है। अच्छा उसके बाद देखिए यहां पे x की पावर टू है, x की पावर क्या है टू, यहां पे x की पावर वन है तो दोनों को ऐड करके हो गया x की पावर थ्री, और यहां पर x की पावर थ्री है तो इसको भी ऐड करके हो गया x की पावर सिक्स, तो यहां पे मैं लिखूंगा x की पावर सिक्स।
अब इसको सॉल्व करेंगे तो आएगा, देखिए स्टूडेंट्स, अगर मैं यहां पर कोई भी ऐसा नंबर होता जो फाइव से कट रहा होता, जो कि फाइव से कट रहा होता, तो मैं काट देता उसको। लेकिन यहां आप देख सकते हैं नीचे फाइव है और ऊपर कोई भी ऐसा नंबर नहीं है जो फाइव से कट रहा है, तो इसको मैं ऐसे ही छोड़ दूंगा। इसको आपको मल्टीप्लाई करना है बस सिंपल तरीके से। तीन नंबर में से एक नंबर माइनस का है तो मेरा माइनस का साइन तो आएगा ही आएगा। उसके बाद देखिए फोर फोर सिक्सटीन और सिक्सटीन थ्री, सिक्सटीन थ्री का होता है फोर्टी एट, फोर्टी एट स्टूडेंट्स, और ये नीचे फाइव आ गया। तो जो ऊपर है वो ऊपर लिखेंगे और जो नीचे है वो नीचे लिखेंगे, और यहां पे आ गया x की पावर सिक्स। ठीक है, तो इसको अब हम सॉल्व करते हैं आगे। तो बिल्कुल उसी तरीके से आपको x की जगह वन पुट करना है और पावर सिक्स लगा देनी है, और अगले स्टेप में minus forty eight upon five, अब वन की पावर सिक्स है तो उसको तो वन ही लिखेंगे, वन की पावर सिक्स को वन ही लिखेंगे, अभी बताया था मैंने। और यहां पर भी आपका बिल्कुल सेम उसी तरीके से आंसर आ जाएगा minus forty eight upon five. ये दो क्वेश्चन क्लियर है आपको। अब मैं तीसरा क्वेश्चन करने जा रहा हूं। थर्ड क्वेश्चन यहां पे करते हैं। देखिए यहां पर आप देख सकते हैं फाइव नंबर्स में अगर हम देखें कांस्टेंट में तो फाइव लिखा हुआ है, यहां पे कोई नंबर नहीं है, इसका मतलब वन है और यहां पर टू है। तो मैं नंबर्स को लिख लेता हूं, five multiply by one multiply by two. अब वन अंडरस्टूड होता है, आप चाहो तो लिखो या मत लिखो, क्योंकि वन से मल्टीप्लाई करने से कोई फर्क तो पड़ता नहीं। So five multiply by one multiply by two. उसके बाद देखो इसमें कोई भी माइनस का नंबर नहीं है, अच्छी बात है, हमारे लिए आसान हो गया, कोई भी माइनस का नंबर है ही नहीं। अब यहां देखो x की पावर फोर, x की पावर टू और x की पावर टू। अच्छा यहां पे एक चीज स्टूडेंट देखिए, एक चीज नहीं है यहां पे जो मैं आपको बताना भूल गया। यहां देखिए टू एक्स का होल स्क्वायर लगा हुआ है यहां पे। देखिए बाकी में स्क्वायर अंदर लगे हुए हैं, अभी तक जो भी हमने क्वेश्चन किया था ना, इसकी पा-, पावर जो थी वो अंदर लगी हुई थी, ब्रैकेट के अंदर थी, लेकिन यहां पे ब्रैकेट के बाहर पावर दे दी है। और जब भी ब्रैकेट के बाहर पावर हो ना, तो ये समझ जाना कि ये जो पावर लगी है दोनों की लगी है, दोनों की, ये सिर्फ x के ऊपर नहीं है, ये दोनों की पावर है। तो इसको आप थोड़ा सा सॉल्व कीजिएगा। देखिए कैसे सॉल्व करना है। सबसे पहला स्टेप इसमें लेंगे, देखिए इसमें तो अंदर ही लगी हुई है, अंदर लगी हुई है तो इसका मतलब है सिर्फ x के ऊपर लगी हुई है, फाइव के ऊपर नहीं लगी हुई है। तो इसको मैं बिल्कुल सेम तरीके से ही लिख दूंगा। उसी तरह यहां पर भी अंदर है तो इसका मतलब है सिर्फ x पे लगी हुई है।
लेकिन यहाँ देखिए, यहाँ पर बाहर लगी है तो इसका मतलब है कि ये जो पावर है ना, ये पूरे ब्रैकेट की है, पूरे ब्रैकेट की मतलब इसकी भी है और इसकी भी है। तो इसको हम कैसे सॉल्व करेंगे? देखिए टू की पावर टू क्या होता है? फोर। टू की पावर टू क्या होता है? फोर। और x की पावर टू क्या होता है? X का स्क्वायर। तो ये चीज याद रखना, फर्क समझ लो अच्छे से, आप देख सकते हो ध्यान से। यहां पर जो भी अंदर दिया हुआ है, देखिए मैथ्स की लैंग्वेज भी बहुत आसान होती है, कुछ खास मुश्किल नहीं है। देख के ही पता लग रहा है कि ये जो स्क्वायर लगा है, जो टू लगा हुआ है, वो सिर्फ x के ऊपर लगा हुआ है। लेकिन यहां पर अगर ब्रैकेट के ऊपर टू लगा हुआ है तो समझ लो कि इन दोनों के ऊपर लगा हुआ है, तो इसमें कंफ्यूजन की बात ही नहीं है। आपको फर्क साफ नजर आ रहा है, इसमें देख लो और इसमें देख लो, ठीक है। तो इस चीज को इग्नोर मत करना गलती से। यहाँ पे क्वेश्चन में इन्होंने बीच में दे दिया है, मेरा भी ध्यान नहीं गया था लेकिन बाद में चला गया था। चलिए अब आपको बाकी काम करने हैं। देखिए five multiply by one multiply by four लिखना, और यहाँ पे आप पावर्स को ऐड कर दो x की, four four eight, eight plus two ten. So मेरा जो आंसर आ रहा है फाइव फोर ज़ा ट्वेंटी, ट्वेंटी एक्स की पावर टेन आ गया। और अगले स्टेप में यहां पर मैं x की जगह वन पुट करूंगा, सो ये आ गया twenty one, twenty multiply by one, और उसके बाद मैं इसको लिख सकता हूं ट्वेंटी, क्योंकि किसी भी चीज को वन से मल्टीप्लाई करो तो वही आता है। यहां पे कोई नेगेटिव साइन था नहीं, कोई कंफ्यूजन हमको हुई नहीं। देखिए अगला क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर फोर करते हैं। इसमें भी सबसे पहले आप ये चेक कर लो कि कोई ब्रैकेट के बाहर तो कोई पावर नहीं लगी हुई। देखिए कोई भी पावर ब्रैकेट के बाहर नहीं है, तो हमको ये वाली चीज करने की जरूरत नहीं पड़ेगी इसमें। तो सबसे पहले हम लोग क्या करेंगे, इसमें जो भी नंबर्स दिए हुए हैं उनको मल्टीप्लाई कर देते हैं। देखिए वन दिया हुआ है पहले, और यहाँ पे मल्टीप्लाई में क्या दिया हुआ है, माइनस फोर, मल्टीप्लाई में दिया हुआ है टू, और फिर फाइव दिया हुआ है। अब हम वेरिएबल देखते हैं और उसकी पावर देखते हैं। देखिए x की पावर टू है, यहाँ पे x की पावर वन है, तो ये हो गया x की पावर थ्री, और यहाँ पर एक और है x की पावर फोर। इसके बाद इस ब्रैकेट को सॉल्व कर देते हैं। देखिए तीन नंबर में से एक नंबर माइनस का है तो मेरा आंसर माइनस में आएगा। Four two eight, eight five forty, minus forty, x की पावर फोर। वैल्यू पुट करेंगे, x की जगह वन पुट करूंगा, सो मेरा आंसर आएगा माइनस फोर्टी और यहाँ पे आएगा वन, और माइनस को जब वन से मल्टीप्लाई करूंगा, माइनस फोर्टी को वन से मल्टीप्लाई करूंगा तो मेरा आंसर आएगा माइनस फोर्टी, जो कि सेम है।
अब याद रखना स्टूडेंट्स, यहाँ पर है ना x की वैल्यू वन क्वेश्चन में दी हुई है, इसीलिए मैं x की वैल्यू वन लगा रहा हूं। कभी-कभी क्वेश्चन में x की वैल्यू माइनस वन भी दे देते हैं, x की वैल्यू टू भी दे देते हैं। तो आइए आगे वाले क्वेश्चंस में देखते हैं कि अगर डिफरेंट वैल्यूज होंगी तो कैसे करेंगे। इस क्वेश्चन में स्टूडेंट्स आप देख सकते हैं पूरा क्वेश्चन सेम है, इसमें भी आपको मल्टीप्लाई करना है, प्रोडक्ट निकालना है और वेरीफाई करना है। लेकिन एक चीज अलग दी हुई है, यहाँ पे x और y दो वेरिएबल हैं और दोनों की वैल्यू आपको दी हुई है। x की जगह आपको वन पुट करना है और y की जगह आपको टू पुट करना है। अच्छा, आपको इतना याद रहना चाहिए कि x और y की ही वैल्यू दी हुई है क्वेश्चन में, इसके अलावा अगर कोई वेरिएबल दे देते हैं तो उसकी वैल्यू पुट मत करना। फॉर एग्जाम्पल मान लेते हैं कि x और y अगर दिया है तो उसकी वैल्यू तो पुट हो जाएंगी, लेकिन अगर क्वेश्चन में a b c दे दिया है तो a b c की वैल्यू तो हमको क्वेश्चन में गिवन ही नहीं है, तो उसकी वैल्यू क्यों पुट करेंगे, उसको तो एज इट इज लिख देंगे जैसे कि अभी तक करते आए हैं। चलिए देखते हैं क्वेश्चन जल्दी जल्दी सॉल्व करना शुरू करेंगे अब, क्योंकि हमको समझ आ गया है। अब स्पीड बनानी बहुत जरूरी है। तो यहां अब मैं क्या कर रहा हूं, यहां पर देखिए माइनस, यहां पे माइनस वन है क्योंकि कोई नंबर तो है नहीं, और यहां वन है और यहां पर भी वन है, तो सारे वन है जिसमें से एक माइनस का है, तो मेरा माइनस का साइन तो लग जाएगा। अब मैं भी वन नहीं लिखूंगा क्योंकि उन्होंने भी नहीं लिखा हुआ ना, अगर कोई नंबर होता तो लिखता, वन लिखने की जरूरत नहीं होती। अब देखते हैं x कितने हैं। देखिए x इसके पास एक है, इसके पास तीन है तो चार हो गए, और इसके पास एक है तो टोटल हो गए पांच। Y देखते हैं, y तीन है, चार, पांच। अब देखिए वैल्यू पुट कैसे करेंगे, यहां पर मैं माइनस का साइन लगाऊंगा, x की जगह वन पुट करना है मुझे क्योंकि क्वेश्चन में दिया हुआ है, और यहां पर एक मल्टीप्लाई का साइन लगाऊंगा और y की जगह टू पुट करूंगा क्योंकि ये भी मुझे क्वेश्चन में दिया हुआ है। ध्यान से देखिए वहां पे x की जगह वन पुट करना है, y की जगह टू पुट करना है, ठीक है। अब देखिए माइनस तो बाहर है तो उसको तो बाहर ही लिखा रहने देते हैं। सबसे पहले आपको पावर गायब करनी होती है, पावर को सॉल्व करना है सबसे पहले। अब देखो वन को पांच बार मल्टीप्लाई कर दो तब भी तो वन ही आता है, वन को पांच बार मल्टीप्लाई करना है। अब यहां कुछ बच्चे कंफ्यूज हो जाएंगे, बोलेंगे कि वन को पांच बार मल्टीप्लाई करेंगे तो पांच आता है। देखो बच्चों यहां पर है ना एक चीज में कभी कंफ्यूज मत होना, यहां कर देता हूं। देखो one multiply by five is equal to five होता है, इसको बोलते हैं वन को फाइव से मल्टीप्लाई करना, लेकिन वन को पांच बार मल्टीप्लाई करना वन ही होता है। तो इसका जो मतलब होता है ना, जब पावर का मतलब होता है तो समझ लो कि यहां पर ये वाला काम करना है आपको, ये नहीं करना, ये वाला काम करना है आपको। क्लियर? तो यहां पर वन की पावर फाइव लिखी है तो वन ही होगा, उसके बाद मल्टीप्लाई। अच्छा यहां पे टू की पावर फाइव आ गई है, अब इसको करते हैं। देखिए टू को पांच बार लिखना है, चार और पांच, तो देखिए टू टू ज़ा फोर, फोर टू ज़ा एट, टू ज़ा सिक्सटीन और सिक्सटीन टू ज़ा थर्टी टू, थर्टी टू हो गया।
तो इस तरह से करना, टू को फाइव से मल्टीप्लाई करके टेन मत लिख देना, गलत हो जाएगा, ये पावर का सिस्टम होता है। चलिए आगे देखते हैं। अब यहाँ पे देखिए दो नंबर है, दो नंबर है जिसमें से एक के पास माइनस है तो अलग अलग साइन है दोनों के पास, तो मेरा आंसर तो माइनस में आएगा, और थर्टी टू को जब वन से मल्टीप्लाई करूंगा तो माइनस थर्टी टू आएगा। क्लियर, सिंपल। आगे बढ़ते हैं। यहां पर देखिए, यहाँ पे फ्रैक्शन दिया हुआ है तो इसमें तो नंबर्स लिखने की जरूरत पड़ेगी। One upon eight multiply one upon four, इसके पास वन है तो वो भी लिख देते हैं चलिए, और यहाँ पर फाइव है तो ये भी लिख देते हैं। जो नंबर ऊपर है उसको ऊपर ही लिखना, जो नंबर नीचे है उसको नीचे ही लिखना। Variables की बात करते हैं, x की पावर टू फोर तो ये हो गया सिक्स, सिक्स और वन हो गया सेवन, y four, four और टू हो गया सिक्स, सिक्स हो गया सिक्स और वन हो गया सेवन, ये भी सेवन आ गया। तो इतना आपने सॉल्व कर लिया। अब देखिए इसमें से कुछ भी कट नहीं रहा है, कुछ भी नहीं कट रहा, क्यों? क्योंकि नीचे एट एंड फोर है और ऊपर फाइव है। तो मैं क्या करूंगा, एज it is ऊपर वालों को मल्टीप्लाई कर दूंगा, ऊपर वालों को सबको मल्टीप्लाई करो तो देखो फाइव आ रहा है, और नीचे वालों को मल्टीप्लाई करूंगा एट फोर थर्टी टू, और ये वाला तो लिखना ही पड़ेगा मुझे, x की पावर सेवन वाई की पावर सेवन। अब वैल्यूज पुट करते हैं, चलिए अब इसको मिटा देता हूं मैं। अब देखिए five upon thirty two multiply by one की पावर सेवन मल्टीप्लाई बाय टू की पावर सेवन, क्लियर है? थर्टी टू और वन की पावर तो सेवन जो है वो तो वन ही हो जाएगा, लेकिन टू की पावर जो सेवन होगा तो क्या हो जाएगा, क्या हो जाएगा वन ट्वेंटी एट हो जाएगा, वन ट्वेंटी एट करके देख लेना आप, टू को सात बार मल्टीप्लाई करना वन ट्वेंटी एट आएगा, ठीक है। अब देखो थर्टी टू, अब आप इसको है ना काटना, ये कटेगा। अब आपको थर्टी टू का टेबल तो आता नहीं होगा, आता तो मुझे भी नहीं है, लेकिन मैं देखिए कैसे काटूंगा इसको। थर्टी टू का डबल क्या होता है सिक्सटी फोर, और सिक्सटी फोर का डबल होता है वन ट्वेंटी एट, तो डबल का डबल मतलब चार गुना, चार गुना। तो मैं इसको सीधा सीधा काट के फोर लिख देता हूं, और फोर को जब मैंने फाइव से मल्टीप्लाई किया, देखिए दोनों ऊपर हैं, फाइव भी ऊपर है फोर भी ऊपर है, तो मैं इन दोनों को मल्टीप्लाई कर सकता हूं, तो फाइव फोर ज़ा ट्वेंटी, मेरा ट्वेंटी आंसर आया। अब यहाँ पे आप छोटे नंबर से भी काट सकते हो, आप टू से काट लो, फोर से काट लो, लेकिन मैथ्स में अच्छा ये होता है कि जितने बड़े नंबर से काटा जाए उतना अच्छा होता है, ठीक है। चलिए अब क्वेश्चन नंबर थ्री देखते हैं। यहां पर भी आप देख सकते हैं तीन फ्रैक्शन है, तो माइनस वाले जितने भी फ्रैक्शन है उनको अलग अलग लिख देते हैं।
माइनस सेवन अपॉन सिक्स, ठीक है। उसके बाद हम लोग यहाँ पर देखिए, यहाँ पर इसकी बात कर रहा था मैं, यहाँ पर क्वेश्चन में x और y की वैल्यू दी हुई है, लेकिन यहाँ पर a और b दे दिया है, a b c, c b है। तो ऐसे क्वेश्चन में आपको इनको छेड़ने की जरूरत नहीं है, इसको बस जो काउंट करते थे ना, a को जैसे काउंट करते थे b को काउंट करके वो लिख दो, आगे कुछ करने की जरूरत नहीं है। करके दिखाता हूँ, देखिए a दो है, यहाँ पर a नहीं है, यहाँ पर एक a है, तो कितने हो गए, तीन a हो गए। एक b, दो b, तीन b, तो b भी तीन हो गए, और c एक है और यहाँ पे दो है तो c भी तीन हो गए। क्लियर है? आगे बढ़ते हैं। अब देखिए इनमें से देखिए कुछ कट रहा है, यहां पर आप देख सकते हैं टू और सिक्स, टू और सिक्स को काट सकते हैं, तो यहां पर हम देखते हैं यहां पर आ गया माइनस वन, क्योंकि माइनस भी लगा हुआ था, और यहां पे आ गया थ्री। क्लियर? और कुछ कट नहीं रहा है? नहीं, ये देखिए सेवन भी कट रहा है, सेवन भी तो कट रहा है, ठीक है। तो यहाँ पे सेवन से काटेंगे तो यहाँ पे माइनस वन आएगा और यहाँ पे वन आएगा। क्लियर? अब और कुछ नहीं कट रहा, आप देख सकते हैं। तो याद रखना स्टूडेंट्स, जो भी नंबर ऊपर लिखे हुए हैं ना उनको मल्टीप्लाई करना, और जो भी नीचे लिखे हुए हैं उनको मल्टीप्लाई करके नीचे लिखना। तो सबसे पहले आप अपॉन का साइन डालो, ऊपर कितने नंबर है, तीन नंबर है, देखो minus four, minus one, minus one, तो तीन माइनस हो गए, तो दो तो एक दूसरे से कट गए, लेकिन एक बचा, तो मेरा आंसर माइनस में आएगा। और फोर वन जा फोर, वन जा फोर, तो यहाँ पे तो फोर आ गया। नीचे देखते हैं, नीचे थ्री मल्टीप्लाई बाय थ्री होता है nine, so A cube B cube C cube, ये आंसर आया आपका। क्यों? क्योंकि इसमें A cube B cube C cube की वैल्यू तो दी नहीं है, तो यहीं पे छोड़ देना इस आंसर को। तो थर्ड क्वेश्चन में आपको बिल्कुल सेम क्वेश्चन दिया हुआ है, लेकिन यहाँ पे x की वैल्यू टू है और y की वैल्यू माइनस वन पुट करनी है इस बार। Y की वैल्यू क्या पुट करनी है, माइनस वन। अब स्टूडेंट्स इस क्वेश्चन को करने से पहले मैं आपको एक चीज बताना चाहता हूं कि y जैसे कि माइनस वन होता है तो माइनस वन की पावर अगर टू लिखी है तो ये हो जाता है प्लस वन। प्लस वन क्यों हो जाता है, क्यों? क्योंकि माइनस वन को जब माइनस वन से मल्टीप्लाई करोगे तो दो माइनस के साइन आ गए, तो दो माइनस के साइन क्या हो जाते हैं, प्लस में बदल जाता है, तो प्लस वन। उसी तरह माइनस वन का साइन अगर, अगर ये पावर थ्री लगी हुई है मान लेते हैं, तो ये हो जाता है माइनस वन। उसी तरह माइनस वन की पावर अगर फोर लगी हुई है तो ये दोबारा हो जाता है प्लस वन। क्यों? क्योंकि यहाँ पे चार माइनस है, चार माइनस है ना, तो दो दो एक दूसरे से कट जाएंगे।
और आगे देखिए माइनस वन की पावर अगर फाइव लगी हुई है तब आपका आंसर माइनस वन आएगा। तो ये एक पैटर्न चलता है वन का, जो माइनस वन है उसकी पावर का एक पैटर्न होता है। तो अगर पावर आप देख रहे हैं टू फोर सिक्स एट ऐसे में आती है तो आपका आंसर हमेशा प्लस में आता है। और अगर पावर लिखी है थ्री फाइव सेवन नाइन तो आपका आंसर माइनस में आता है, याद रखना। क्लियर? और इसमें कुछ खास मुश्किल चीज तो है नहीं, ठीक है। तो इसको अगर मैं मिटा देता हूं तो आपको ये चीज याद है। अब देखिए इस क्वेश्चन को सॉल्व करते हैं। सबसे पहले तो मैं नंबर्स को लिख देता हूं। देखिए नंबर को बड़े ध्यान से लिखना है। यहाँ पे यहाँ टू लिखा हुआ है और मल्टीप्लाई देखिए यहाँ पर ऊपर ऊपर वन है, ठीक है, ऊपर कोई भी नंबर नहीं होता तो यहाँ पे वन है और नीचे फोर है, तो इसको वन अपॉन फोर लिखना, यहाँ गलती मत करना, ठीक है, जो नीचे है वो नीचे ही आएगा, ठीक है। अब देखिए x कितने हैं, एक x, दो x, तीन, तो ये हो गया x पांच। Y कितने हैं, एक दो और y है चार। क्लियर? सो अब देखिए इसको सॉल्व करते हैं। यहां पे ये टू से कट रहा है, टू वन जा टू, टू टू जा, तो मेरा जो बचा हुआ है वो है वन अपॉन टू, x की पावर फाइव, y की पावर फोर। अब देखिए यहाँ पे x की पावर मुझे टू पुट करनी है, सॉरी x की जगह टू पुट करना है, तो ये वन बाय टू हो गया, तो x की जगह मैंने टू पुट कर दिया, y की जगह मुझे माइनस वन पुट करना है। अब देखिए अभी पिछले क्वेश्चन में हमने किया था टू की पावर जब फाइव थी तो क्या था, थर्टी टू आया था हमारा, और मैंने अभी अभी आपको बताया जब माइनस वन की पावर फोर होती है तो चार माइनस है, तो इसका मतलब आपका आंसर प्लस में आ जाएगा। तो इसको जब आप सॉल्व करोगे तो ये आपका आ गया सिक्सटीन, आपका सिक्सटीन आंसर है। देखिए इतने बड़े क्वेश्चन का आंसर सिक्सटीन है। क्लियर? तो इस तरह से आपको वैल्यू पुट करके सॉल्व करना है। नेक्स्ट भी कर लेते हैं जल्दी से। यहां पर three upon five multiply by minus fifteen upon four multiply by seven upon nine. अब यहाँ पे x देख लेते हैं, x यहाँ पर दो है, तीन हो गए और पांच हो गए। y कितने हैं, एक दो तीन, तीन और दो पांच, y भी पांच है। अब देखिए इसमें से जो कट रहा है काट दीजिए, थ्री वन ज़ा थ्री, थ्री थ्री ज़ा नाइन, फाइव वन ज़ा फाइव, फाइव थ्री ज़ा फिफ्टीन, यहाँ पे माइनस थ्री बचा। अब माइनस थ्री और थ्री कट जाएगा तो यहाँ माइनस वन बचेगा और यहाँ पे वन बचेगा। तो जो भी ऊपर वाले नंबर हैं उसको मल्टीप्लाई कीजिए। यहाँ पे देखिए वन को मल्टीप्लाई किया माइनस वन से और फिर सेवन भी है, तो मेरा आंसर तो माइनस में आएगा क्योंकि इन तीनों में एक ही में माइनस लगा हुआ है, और सेवन आ गया। फोर, नीचे देखिए फोर वन और वन, इनको मल्टीप्लाई करके फोर ही आएगा। यहाँ पे एक्स फाइव और वाई फाइव बचा हुआ है। चलिए जल्दी से वैल्यू पुट करते हैं। Minus seven upon four, x है टू, x की वैल्यू टू पुट करनी है और y की वैल्यू क्या पुट करनी है, माइनस वन, माइनस वन की पावर फाइव।
तो यहाँ देखिए, यहाँ हो गया minus seven upon four multiply by two की पावर फाइव, अभी अभी हम लोगों ने डिस्कस किया था, थर्टी टू होता है, अब तो याद भी हो गया होगा। अब देखिए माइनस वन की पावर फाइव लगी हुई है तो मेरा आंसर माइनस वन आएगा। क्लियर? चलिए अब फोर एट, एट फोर ज़ा थर्टी टू, ऊपर वालों को मल्टीप्लाई कीजिए, देखिए दो माइनस के नंबर हैं तो मेरा आंसर तो प्लस में आएगा, सेवन एट ज़ा फिफ्टी सिक्स, सेवन एट ज़ा फिफ्टी सिक्स। तो इस तरह से स्टूडेंट्स आपको सॉल्व करने हैं। अगर कोई भी वेरिफिकेशन का क्वेश्चन दिया होता है और जब भी कोई वैल्यू पुट करनी होती है तो आपको इस तरह से क्वेश्चन सॉल्व करने हैं।
We must merely make a start. Savannah, I'm coming home. Savannah, we'll never.